Hello student, this is Nehha, welcome back and मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आज नेक्स्ट वीडियो। हम पढ़ रहे थे चैप्टर टू Psychology, आत्म एवं व्यक्तित्व, Self एंड Personality. तो आज हम क्या करेंगे, आज हम संस्कृत एवं आत्म समझेंगे, ये कॉन्सेप्ट समझेंगे कि ये होता क्या है, संस्कृति संस्कृति एवं आत्म। देखिए इसमें क्या है, बेसिकली दो तरह के कॉन्सेप्ट आते हैं, लेकिन उससे पहले मैंने आपको पहले भी वीडियोस में बताया था कि आ, Culture हमने पहले भी पढ़ा है भाई, संस्कृति हमने पहले भी पढ़ा है। क्या होता है ये ग्रुप, एक ग्रुप है, एक जगह का कस्टम बिलीफ है, वैल्यूज होती हैं, ठीक है, जिसे हम Culture का नाम देते हैं, जिसे हम संस्कृति का नाम दे देते हैं। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे दो तथ्य में इसको डिवाइड किया गया है। फर्स्ट वन इज इंडियन मतलब भारतीय तथ्य, एंड सेकंड वन इज पाश्चात्य मतलब वेस्टर्न पर्सपेक्टिव। अब इंडियन पर्सपेक्टिव में क्या होता है, भारतीय तथ्य में क्या होता है कि Self और दूसरे लोगों में डिस्टिंग्विश नहीं करता। जो भारतीय तथ्य है वो Self और दूसरे लोगों में डिस्टिंग्विश नहीं करता। अगर Self लेफ्ट है और अदर ग्रुप राइट है तो ये दोनों कोलाइड करते हैं, ठीक है, दोनों एक ही समय में प्रेजेंट हैं। लेकिन वेस्टर्न Self में क्या होता है, पाश्चात्य तथ्य में क्या होता है, जो Self है वो लेफ्ट है और ग्रुप राइट में है, तो दोनों अलग अलग हैं, एक लाइन है इन दोनों के बीच में। दोनों एक्ट तो करते हैं लेकिन डिपेंडेंट नहीं है एक दूसरे पे। जैसे कि आप देख रहे हैं ना, यहाँ पे मैं आपको फिगर दिखाऊं तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक व्यक्ति है, लेफ्ट साइड में व्यक्ति है, Self है, और ये आपका राइट साइड में ग्रुप है, और यहाँ पे लाइन बनी हुई है। तो जैसे जैसे ये लाइन बढ़ती ऊपर जा रही है, गैप और ज्यादा जाता जा रहा है। तो यही हमारा पाश्चात्य तथ्य में आता है। अब जो इंडियन पर्सपेक्टिव का Self होता है वो चेंजिंग होता है। कैसे, जैसे एक टाइम पर हम सबका सोच रहे हैं, पूरे ग्रुप की वजह से Self पर प्रभाव पड़ रहा है। कैसे, अगर मान लीजिए मैं ग्रुप में हूँ, मुझे कुछ खाना है तो मैं नहीं खा पा रही हूँ क्योंकि जो मेरा ग्रुप खाएगा मैं वही खाऊंगी। लेकिन दूसरे मोमेंट में क्या होता है, दूसरे मोमेंट में हम लोग खुद के बारे में सोचने लगते हैं, खुद की नीड्स के बारे में सोचने लगते हैं। तो हमारे में दोनों पर्सपेक्टिव आते हैं, भारतीय तथ्य में दोनों पर्सपेक्टिव आ जाएगा। फिर उसके बाद जो पाश्चात्य तथ्य है, तो पाश्चात्य तथ्य में क्या होता है, पर्सनल पर्सपेक्टिव देखते हैं। पर्सनल पर्सपेक्टिव मतलब कि मतलब खुद का अपना, वो उनका जो Self होता है खुद से कंसिडेंट होता है, खुद पर डिपेंडेंट होते हैं। मतलब मैं क्या हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ, सिर्फ मैं, इनमें सिर्फ मैं होता है, ठीक है। और इंडियन Culture में Self जो है वो खुद से सेपरेट नहीं होता। जैसे फॉर एग्जांपल ब्राह्मण लोगों में मानना होता है कि भाई जी अगर हम अपने कुलदेवी की पूजा नहीं करेंगे तो कुछ प्रॉब्लम हो जाएगी, कुछ अशुभ हो जाएगा, या बहुत सी प्रॉब्लम ऐसे क्रिएट हो सकती है। तो इन्होंने ऐसा क्या हुआ फिर फिर उन्होंने कुछ ऐसा सोच लिया जिससे उनका Self क्या हो गया, इफेक्ट हो गया, और उन्होंने क्या किया, जो उनका ग्रुप है उन्होंने अपना Self उस ग्रुप के साथ जोड़ लिया। तो ऐसे हमने, हम ना चाहते हुए भी जो बहुत सारे ग्रुप्स होते हैं उसको हम खुद से जोड़ लेते हैं। तो इस कॉन्सेप्ट को ही हम कहते हैं संस्कृति एवं आत्म। हमने देखा कि जो भारतीय तथ्य है, भारतीय तथ्य में हम अपने बारे में भी सोचते हैं जिससे हम अपनी नीड्स को फुलफिल कर सकें, पर जो हमारा Self होता है वो ग्रुप के साथ मिला हुआ होता है। तो यही कॉन्सेप्ट है हमारा Culture एंड Self एंड संस्कृति एवं आत्म। अब जो मैं आपको बताने जा रही हूँ स्टूडेंट्स, वो मैं आपको बताने जा रही हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है व्यक्तित्व। बहुत आगे तक आपको अगर Psychology की अगर फील्ड में आपको जाना है तो बहुत सी चीज़ों में आपने या इंटरव्यू में भी आपने बहुत सी चीज़ों में सुनेंगे आप कि भाई Personality डिफाइन कीजिए। तो क्या होता है Personality, आप खुद सोचिए। क्या आप ये सोचते हैं कि Personality मतलब जो एक्सटर्नली हमको दिखता है, Personality मतलब कि अगर हमने किसी पर्सन को देख लिया, अगर उसकी हेयर स्टाइल अच्छा है या उसने कपड़े अच्छे पहने हैं तो वो उसकी Personality अच्छी हो गई। जो Psychology से सब्जेक्ट से रिलेट नहीं करते तो उनके माइंड में यही होता है कि हाँ Personality वही Personality होती है कि भाई अगर कपड़े अच्छे पहने हैं तो आपकी Personality अच्छी है, अगर आपका हेयर स्टाइल अच्छा है तो आपकी Personality अच्छी है। बट अकॉर्डिंग टू कुछ साइकोलॉजिस्ट, अगर हम Psychology पे जाएं तो Personality का मतलब ये नहीं होता है। Personality का मतलब ये बिल्कुल नहीं होता है। Personality एक वर्ड आया है पर्सोना नाम से, ये लैटिन शब्द है, तो हो सकता है आपका ऑब्जेक्टिव टाइप में क्वेश्चन आ जाए। तो ये पर्सोना नाम से लिया गया है, लैटिन शब्द है। तो पर्सोना क्या होता है? पर्सोना वो मुखौटा होता है जिसको पहन लेने से, अगर जैसे फॉर एग्जांपल आपने कई बार देखा होगा कि बच्चे हैं, आप रामलीला आती है तो बच्चे, कोई बच्चे रावण का मुखौटा ले लेते हैं, कोई बच्चे हनुमान जी का मुखौटा ले लेते हैं, तो वो फिर वैसे ही एक्ट करने लगते हैं। अगर उन्होंने रावण का मुखौटा पहना है तो वो क्या करने लग जाते हैं, रावण जैसा बिहेव करने लग जाते हैं। बट ये थोड़ी ना कि वो रावण है, नहीं, ऐसा नहीं होता ना। तो यही एक पर्सोना वर्ड है जिसे हम मुखौटा कहते हैं। बेसिकली क्या होता था कि इसमें कोई भी मुखौटा पहन के अगर उन्हें कोई एक्ट करना है, किसी को भी कोई एक्ट करना है, तो वो उसी का ही भूमिका निभाते थे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो जो भूमिका निभा रहे हैं वो गुण उनके अंदर है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता है। तो बेसिकली क्या होता है कि जो Personality होती है ये Personality हमारी डिफरेंट डिफरेंट स्थितियों के प्रति अनुक्रिया की जाती है। बेसिकली जो Personality होती है, Personality वो तरीका होता है कि किन स्थितियों में हम अनुक्रिया करती है, किसी स्थिति के प्रति हम कैसे अनुक्रिया कर रहे हैं, ये वो Personality होती है। तो अब क्या होता है कि जैसे हमने किसी को बोला भाई ये शर्मीला है, या ये बहुत ही आ, मतलब शांत है, या ये बहुत ही बोलने वाला इंसान है, तो ये शब्द जो है ये Personality का एक कैरेक्टरिस्टिक्स है, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि इसका मतलब ये एक पर्स ये एक किसी पर्सन की क्वालिटीज हैं, ठीक है। तो कोई एक व्यक्ति हमेशा जैसे आ, हमेशा शर्मीला या हमेशा फ्रेंडली नेचर के नहीं रह सकता, वो सिचुएशन टू सिचुएशन चेंज हो जाएगा। जैसे आप एक एक बात बताइए, जैसे अब ये कोई एक इंसान है वो बहुत ज़्यादा ऑनेस्ट है, ठीक है, तो वो हर कंडीशन में क्या है वो ऑनेस्टी रहेगा, हर कंडीशन में वो ऑनेस्टी देखेगा, ठीक है। मार्केट जाएगा, मार्केटिंग में मार्केट में भी वो आ, वो ये चाहेगा कि अगर मैं वन के जी पोटैटो ले रहा हूँ तो मुझे वो वन के जी पोटैटो पूरा मिले और उसका पैसा भी मैं पूरा दूँ, वो बिल्कुल भी एक दो रुपये भी ऊपर नीचे नहीं करेगा, ठीक है। तो ये ईमानदारी होती है। मगर अब उसे क्या होता है कि अकॉर्डिंग टू सिचुएशन उसको अपना कई बार नेचर भी चेंज करना पड़ता है। अब मान लीजिए अगर उसको गन पॉइंट पर है किसी के, या कोई ऐसी सिचुएशन है, उसको लग रहा है कि हाँ भाई मैं अपनी अगर ऑनेस्टी दिखाऊंगा तो मैं यहाँ पे तो मारा जाऊंगा, तो वो क्या करेगा, वो अपनी ऑनेस्टी चेंज कर लेगा, वो अपना अपना नेचर चेंज कर लेगा, मतलब अपनी Personality एकदम चेंज कर लेगा और वो फिर झूठ भी बोल सकता है। तो बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं। अब जो Personality है, Personality देखो बेसिकली हमारी इंटरनल कैरेक्टरिस्टिक्स भी देखती है और एक्सटर्नली कैरेक्टरिस्टिक्स भी देखती है। मतलब कि हमारा बोलने का ढंग, हमारे उठने बैठने का तरीका, ये सब भी Personality में आता है। और नॉर्मली अकॉर्डिंग टू Psychology भी हमारी Personality देखी जा सकती है। अब इसमें क्या है ना कि Personality हमारी अकॉर्डिंग टू सिचुएशन चेंज हो सकती है, अकॉर्डिंग टू सिचुएशन चेंज हो सकती है। Personality क्या है, एक गत्यात्मक होती है, मतलब डायनेमिक होती है, ये अकॉर्डिंग टू सिचुएशन चेंज हो जाएगी, ठीक है। अब क्या है कि देखिए कई अगर हमें पता चल जाता है कि किसी इंसान की Personality के बारे में पता चल जाता है, तो हम ना बहुत अच्छे से उसका फ्यूचर भी बता सकते हैं, उसका मतलब भविष्यवाणी भी कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल कि कोई बच्चा है, ठीक है, वो बच्चा है, वो ऑर्डर पसंद नहीं करता। ऑर्डर इन द सेंस, अगर मेरा बेटा है तो मैं अपने बेटे को बोलूँगी बेटा खाना खा ले, वो नहीं खाएगा, वो ऑर्डर पसंद नहीं कर रहा है। मैं उसे बोलूँगी अच्छा बेटा खाने में क्या खाओगे, मोमोज खाओगे, चाउमीन खाओगे, पिज्ज़ा खाओगे, आप क्या खाओगे? तो वो फिर उसी चीज़ की, उसी चीज़ के थ्रू वो मुझे क्या करेगा, अपना ऑप्शन बताएगा। मतलब किसी एक चीज़ को वो सेलेक्ट करेगा कि हाँ मम्मा मुझे ये खाना है, आप मेरे लिए ये बना दो। तो अब यही तरीका है, यही बेसिकली कैरेक्टरिस्टिक्स हैं कि हम मतलब व्यक्तियों के बिहेवियर के कैरेक्टरिस्टिक्स को बताने के लिए दूसरे शब्दों का प्रयोग करते हैं। तो Personality को बेसिकली हम इसी ऐसे ही डिफाइन कर सकते हैं। Personality नॉर्मली जैसे देखिए Personality को अगर हम नॉर्मली डिफाइन करें तो मैंने आपको पहले भी बताया था Personality क्या है कि भाई अगर जैसे आ, मुझे कोई कार अच्छी लग रही है, मैं वो कार ले आई, ठीक है, अब वो कार मैं ले आई और अगर मुझे अच्छी लगी मैं ले आई, लेकिन अगर मैं नहीं भी लेती तो भी मेरा काम चल जाता। तो Personality का कॉन्सेप्ट यही होता है एंड आई होप आपको बहुत अच्छे से Personality का कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। आगे फ्यूचर में भी आपके Personality का कॉन्सेप्ट आएंगे, आगे फ्यूचर के लिए भी आप इसको प्रॉपरली अच्छे से वीडियो सुनिए, अपने पेन हैंड रिटन नोट्स बनाइए एंड अपनी लर्निंग कंटिन्यू रखिए हमारे चैनल के साथ। मैं आपके लिए नई वीडियो लेकर आऊंगी उसके बाद एंड हम पढ़ेंगे कुछ अप्रोचेस मतलब उपागम। Thank you so much.